हेलो आपनोग कईसे हैं आज हम बहुत ही टिश्टी पलफी बहुत भम कर तो मप Tayar हो जाता है तो क्या आप दो चमच में इतने इत्नी मिठाई कर भी बना है नहीं तो चलिए बनाते है तो हमने यहां हाप कटोड़ी के करीब अंगूर लिये हैं, क्योंकि मेरे पास इतने ही अंगूर थे। आप चाहे तो पूरे अंगूर से भी बना सकते हैं या आम से भी दोनों ही बहुत टेस्टी होगा, लेकिन मेरे पासाप कटोड़ी अंगूर थे, तो ब्राइंड करने वक्त अच्छी तरह से ग्राइंड नहीं होगा तो यहां हमने हाफ कटोड़ी दिये थे अब हम इसे इस्टेनर पर चान लेते हैं क्योंकि कितना भी स्मूथ पिष्ट बनाई है कुछ न कुछ लंब से उसमें रह जाता है तो हम इसे चान ले रहे हैं और जो लगा हुआ था उसमें भी हमने हाफ कटोड़ी पानी डालकर उसे भी एड कर लिए तो अब अच्छी तरह से हम इसे चान लिए अब यहां पर देख रहे हैं कि यह जो रस तयार हुआ है यह अभी बहुत गाढ़ा है तो हमने इतने गाढ़े गोल का मिठाई नहीं बनान है तो हमने एक छोटी सी कटोड़ी से इसमें दो कटोड़ी डेख कटोड़ी के कडी पानी और और एट कर लिए थे अब मेजरमेंट के लिए कोई भी पर दन कर ले बरे से बरतन में रख लेना है इसको अची तरह से हमने फैट लिये हैं अब इसमें Corn floor add करना है तो जिस का टोरी हमें मेज़रमेंट किय हैं उसी में हाफ का टोरी हमका फ्लोर ले रहा है अब इस corn floor को इस घोल में add करना है हमने एट कटके इसे खुब अच्छी तरह से mix कर लिया, corn flour अगर अच्छी तरह से mix नहीं होगा, तो इसके में lump रहा जाएगा, तो हमने इसे अच्छी तरह से घोल लिये हैं, तो आप चम्मच या विजकर किसी से भी इसे अच्छी तरह से घोल लिजिएगा, अब एक हम cake tin लि बरतन हो उसे आप ले सकते हैं तो इसे हमें पहले तेल से ग्रिस्ट करना है हमने थोड़ी से तेल डाल कर ब्रश से ग्रिस्ट कर लिया अब इसके नीचे हम थोड़ा सा खरबूज के बीज और ड्राइब फ्रूट डाल दिये जिससे मिठाए में अच्छी लगे और आपके चा इलाइची और केसर का पाउडर था वो भी हमने एड़ कर दिये आप चाहे तो सिर्फ इलाइची डाल सकते हैं और खुब अच्छी तरह से हम इसे मिक्स कर लिए जब चीनी अच्छी तरह से घूल गया उसमें जाग आगया आप हांत में उसे टच करके दिखिएगा थोड़ तो अब जब मैंगो और ग्रिप्स का बना रहे हैं तो इसमें थोड़ा ग्रीन होने पर अच्छा लगेगा तो हमने यहां पर फूट कलर दिये हैं तो मेरे पास फूट कलर पाउडर में था तो हमने उसमें एक चमच पानी एड़ करके उसे मिक्स करके इसमें टाल दिये हैं यह optional है आप चाहे तो इसमें food color दे सकते हैं नहीं तो आप वैसे भी बना सकते हैं हमने इसलिए दिये तो थोड़ा देखने में अच्छा लगेगा तो अब food color देने के बाद भी हम इसे अच्छी तरह से mix करके चलाएंगे तो जैसे जैसी यह पकते जाएगा इसका color change होते जाएगा तो आप यहाँ पर देख रहे हैं इसमें कितना light आ गया है यह पकने के बाद बहुत ही देखने में एक चमक सा एक पका हुआ दिखने लगता है तो यह आप जब भी बनाईएगा तो आपके समझ में आ जाएगा इस गोल भी जब हम इसमें conflore दिये हैं तो वो भी धीरे-धीरे गाढ़ा होने लगता है तो इसमें bubbles भी आने लगया और बहुत ही अब गाढ़ा इस तरह से गाढ़ा गोल बन गया है तो जब आपका यह लगे गाढ़ा गोल हो गया है और साइट साइट से पैन छोड़ने लग तो जब अब इसमें घी डालकर दो मिनाट तक अच्छे तरह से पकाईएगा घी डालने के बाद यह साइट से ही नहीं बलकि यह बीच से भी आप दिखिएगा यह पैन छोड़ने लगता है तो इस तरह से अब दो मिनाट पकाने के बाद इसमें अब फिर से हम एक चमच घी एट करते रहे हैं और दूसरी बाद घी एट करने के बाद यह बहुत जल्दी पैन छोड़ता है और गाढ़ा होता है तो आप इसे एक किसी भी बरतन में निकाल कर थोड़ा ठंधा होने की बाद आप देखिएगा तो यह जब बरतन में गुला की तरह बनने लगा तब समझ जाएएगा यह बनकर पेस्ट तयार हो गया है तो इसे हमें अच्छी तरह से पका कर ठंडा नहीं करना है तुरंत ही वह जो हमने टीन तयार किये हैं जो बरतन उसमें हमें एट कर देना है तो मेरा तो यहां घोल तयार हो गया अब देखने हैं ठंडा होने के बाद यह चिपक नहीं रहा है बरतन में तो हमने गयास बंद कर दिये दो मिनाट चला कर इसे निकाल ले रहे हैं और उसे टाइम हम इसे स्टीन में डाल लिए और इसे फैला लिए हैं तो यहां तो मेरा घोल उतारते वक्त ही थोड़ा ज्यादा ही गाड़ा हो गया था तो आप चेक कर लिज दो तिन घंटे के लिए तो बिल्कुल रख दीजिएगा शिट होने के लिए मैंने ओवरनाइट के लिए रखे थे क्योंकि रात के टाइम में ही हम बनाए थे तो इसे रात बार छोड़ दिये तो बहुत अच्छी तरह से शिट हो गया और यह आप काटने से ही समझ रहे हों है तो बहुत अच्छी तरह से यह बर्फी के सेप में हमने कट कर लिए और सुबा मेरे बेटा का स्कूल था तो उसे हमें टिफिन में देना था क्योंकि अब मॉर्निंग क्लास चला है तो रात को ही जो भी देना रहता है हम तयार करके रख लेते हैं तो बहुत टेस्टी बन कर तयार हुआ तो एक बार आप भी ट्राइ जरूर करिएगा और मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब